अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, आज मैं आपके सामने नेक का बहुत ब्यूटीफुल डिज़ाइन लेकर आई हूँ, जो कि मैंने वी शेप में बगैर किसी कट लगाए पट्टी की सूरत में इस तरह से नेक बनाया है। तो ये बनाना बहुत ही आसान है। आपसे रिक्वेस्ट है काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहले ही पहुँच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये फैब्रिक मैंने ले लिया है। सबसे पहले इसका फ्रंट पार्ट लूँगी। तो यहाँ पर मैं नेक की जो विड्थ ले रही हूँ थ्री पॉइंट फाइव इंच है। तो अब इसकी डेप्थ लूँगी। डेप्थ का निशान मैं यहाँ पे एट इंच पे लगाऊंगी इस तरह से। तो अब मैं इसको इस तरह से मिला दूंगी, लेकिन यहाँ पे इसके कॉर्नर में हम लोगों ने ख्याल करना है कि यहाँ पे ना मैं दो सेंटीमीटर तक थोड़ा सा गैप छोड़ूंगी, यानी यहाँ बिल्कुल हमने इसका कॉर्नर निकाल नहीं निकालना वी शेप में, थोड़ा सा यहाँ पे इस तरह से शेप दे देनी है। तो अब मैं इस लाइनों को इस तरह से ज्वाइन कर लूँगी। ज्वाइन मैंने कर लिया है इस तरह से। अब इसकी इसी के अकॉर्डिंग cutting कर लेनी है। इस तरह से मैंने cutting कर ली है। अब इसके सेंटर में से हम निशान लगाएंगे। यहाँ सेंटर में पहले इसके छोटे छोटे कट लगा देंगे ताकि हमें पट्टी जब लगाएं तो हमें आसानी से हम पट्टी यहाँ पे लगा सकें। तो यहाँ आप इसका सेंटर वाला पार्ट लेना है कि सेंटर में हमने पट्टी अटैच करनी है। तो इसके लिए सबसे पहले मेजरमेंट करूँगी। तो यहाँ पे मैं जो निशान लगाऊंगी वो नाइन इंच का लगाऊंगी। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक टेन इंच तक भी लगा सकते हैं। तो अब यहाँ पे ये बिल्कुल सेंटर में मैंने निशान लगाया है। इसके बाद हाफ इंच जो है वो इसकी एक साइड पे और हाफ इंच दूसरी साइड से लगाकर इन लाइनों को मैं सीधा सीधा इस तरह से मिला दूंगी। इस तरह से मैंने इन लाइनों को सीधा सीधा मिला दिया है। तो अब इन दोनों लाइनों के बीच में जो गैप बना है वो मेरे पास वन इंच का है। तो अब ये इसका बैक पार्ट है। यहाँ से भी नेक की थोड़ी सी cutting करेंगे। थ्री पॉइंट फाइव इंच चौड़ाई है और इसकी जो है लंबाई नीचे डेप्थ मैंने ली है वो एक इंच ली है। तो अब यहाँ से इस तरह से इसकी cutting कर लेंगे। cutting करने के बाद अब इसका फ्रंट और जो बैक पार्ट है इन दोनों के शोल्डर को पहले अटैच करेंगे। ये इस तरह से मैंने अटैच कर लिए हैं। तो अब इसके बाद हमने इसके लिए जो मेजरमेंट करनी है ताकि हम पट्टी लगाएंगे, ऊपर जो कॉलर लगाएंगे। तो अब देखते हैं इसकी मेजरमेंट कितनी बनती है हमारे पास। ये मेरे पास है थर्टी थ्री इंच, तो मैं थर्टी फोर इंच की पट्टी लूँगी। ये मेरे पास वन इंच चौड़ी है और थर्टी फोर थर्टी फाइव इंच भी ले सकते हैं। तो ये इस तरह से मैंने प्रेस करके इसको रेडी कर लिया है। तो अब यहाँ पे इस तरह से मैं रखूँगी और रखने के बाद इसके दो दो सेंटीमीटर का एक एक पैर का मार्जिन छोड़ती हमने इस तरह से सिलाई लगा देनी है यहाँ तक।
तो अब मैं इस तरह से अब इस जहाँ पे हमने लाइन लगाई है सेंटर वाली लाइन को छोड़कर जो दूसरी लाइन है वहाँ से मैं इसको लगाना स्टार्ट करूँगी। इस तरह से सिलाई बिल्कुल बुकरम के साथ साथ लगानी है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है काइंडली चैनल का विज़िट करें, आपको बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस मिलेंगी। हर किस्म के neck design, बच्चों के फ्रॉक डिज़ाइन, ट्राउज़र डिज़ाइन, हर किस्म के डिज़ाइन आइडियाज़ आपको मिलेंगे। तो इसी तरह से ये सारी जो है मैं इस तरह से लगा दूंगी। ये नेक बनाना बहुत ही आसान है, पहनने के बाद बहुत खूबसूरत लगता है। तो यहाँ तक अब मैं इसको फिनिश कर लूँगी। तो एक दफ़ा इसकी सिलाई को पक्का कर लेना है। तो यहाँ पे अब मैं एक इंच एक्स्ट्रा जो है फैब्रिक छोड़ूंगी ताकि जब ये नीचे की तरफ तो फोल्ड हो तो पट्टी जो है वो पूरी की पूरी आ जाए। तो अब इस तरह से जो है हम यहाँ पे इस तरह से मैं निशान लगाऊंगी। तो यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा एक एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए मैं इसको इस तरह से यहाँ तक कट कर लूँगी, जहाँ तक हमारा वी शेप जो है नेक है। तो इसको अब इस तरह से अंदर की तरफ पहले फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद इस तरह से करके फोल्डिंग करते हुए अंदर की तरफ से मैं ऊपर से सिलाई लगा दूँगी। ये सिलाई जो है ये सारी साइडों पे मैं लगाऊंगी इस तरह से, इस तरह। तो यहाँ पे मैं बंद कर लूँगी। तो अब यहाँ पे मैं पहले यहाँ पे छोटे छोटे कट लगाऊंगी इस तरह से। आप ये सारे कट मैंने लगा दिए हैं। तो अब इसके बाद हम इसकी सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे मैं इस तरह से पहले कट लगाऊंगी क्योंकि नीचे से वी शेप है तो फैब्रिक जो है ये मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया था, पट्टी जो है। तो अब इस तरह से इसकी बिल्कुल किनारे पे यहाँ पे इस तरह से सिलाई लगा देंगे। बहुत ही आसान है बनाना, आप में से जो भी बिगिनर हैं वो इसको बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो इसमें ज़रा से भी मुश्किल नहीं है। तो पहनने के बाद भी ये जो नेक है डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत लगता है। आजकल वैसे भी इसका फैशन जो है ट्रेंड में है। तो इस तरह से ये सारी सिलाई जो है वो मैंने लगा दूंगी। इसको सेट करते जाना है। अब यहाँ से दोबारा से है ये स्ट्रिप जहाँ पे हमारी फिनिश हो रही है इस तरह से मैं सिलाई को मोड़ कर दोबारा से इसकी दूसरी सिलाई साइड पे सिलाई लगा दूंगी। अब यहाँ से इसका जो कॉर्नर है यहाँ से लगाती हुई इसकी सारी साइडों पे इस तरह से किनारे की मैं सिलाई लगा दूंगी। तो नेक जो है वो हमारा तकरीबन रेडी हो चुका है। वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक भी कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करने कर लें। और मैं इसी तरह इंशाल्लाह आप लोगों के लिए नए नए डिज़ाइन लाती रहूँगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।